प्रशांत, आज का एपिसोड काफ़ी धमाकेदार होने वाला है ऑब्वियसली, जहां एविक्शन तो होगी होगी, साथ ही साथ हम देखेंगे आसिम और सिद्धार्थ जो इस हफ्ते फिर से इतने भिड़े हैं, उनको लेकर भी Salman Khan काफ़ी भड़के हुए हैं, हमने प्रोमो में देखा, उस पर तुम क्या कहो?
देखिए, Salman Khan को लेकर हमेशा ऐसा देखा गया है कि वो Siddharthshukla को अब उन्होंने कहना ही छोड़ दिया है, क्योंकि जिस तरीके से Salman Khan ने कई बार समझा चुके हैं, अभी तुमने देखा ही होगा कि पिछले से पिछले Weekend Ka Vaar पर Salman ने बहुत ही प्यार से अच्छे तरीके से कि तेरी माँ मेरी माँ तेरा बाप मेरा बाप करके उन्होंने जो समझाया था सिद्धार्थ को, वो लगता है सिद्धार्थ को बिल्कुल समझ में नहीं आया, क्योंकि अभी जो टास्क घर में हुआ था, एक एलिट क्लब वाला जो टास्क हुआ था, उस दौरान सिद्धार्थ ने आसिम के फादर को लेकर के जो चीज़ें बोली कि तेरा बाप तेरा भाई पहली गलती फिर तू दूसरी गलती, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और Salman Khan ने बोला भी है कि इससे पता चलता है कि आपकी अपब्रिंगिंग कैसी है। जो Siddharthshukla लगातार घर वालों के ऊपर या माँ बाप के ऊपर चले जाते हैं, उस चीज़ को लेकर Salman आज क्या करेंगे ये बहुत ज़्यादा ही शॉकिंग वाली बात है, क्योंकि रिपोर्ट्स में और ऐसा दिखाया बताया भी गया, प्रोमो भी आया है जिसमें Salman Khan जो हैं उन्होंने सीधा सीधा आसिम को और सिद्धार्थ को ये चीज़ बोल दी है कि तुम दोनों के दोनों ऐसा करो, बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ। घर के अंदर तो एक नियम है कि हाथ नहीं उठा सकते हैं, लेकिन घर के बाहर ऐसा कोई नियम नहीं है कि हाथ उठाया जाए, तो तुम बाहर आओ और एक दूसरे को खूब मारो पीटो। तो Salman ने सीधा सीधा बोल दिया है आ जाओ। लेकिन इस दौरान भी क्या देखते हैं कि जो दोनों के दोनों होते हैं Salman की बात ही नहीं सुनते हैं इस चीज के ऊपर भी Salman की बात नहीं सुनते, Salman और ज्यादा भड़क जाते हैं। एक तो Salman Khan का क्या है ना तन्वी, कि Salman Khan अगर कोई एक चीज समझाते हैं और उनकी बात ना मानी जाए तो वो और ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं। और Siddharthshukla ने जो हरकत की है वो और भी ज्यादा शॉकिंग हो चुकी है, क्योंकि Salman के समझाने के बाद भी वो नहीं माने हैं। और जब Salman ने पीटने के लिए बोला कि बाहर आओ एक दूसरे को पीटो, तो उस पर भी Siddharthshukla खड़े हो जाते हैं और आसिम को बोलते हैं आजा चल चल आसिम। तो आज ये भी काफी इंटरेस्टिंग रहेगा कि जो Siddharthshukla है क्या वाकई में ही आज धुनाई कर देंगे आसिम की, और Salman Khan और कितने ज्यादा भड़कने वाले हैं।
बिल्कुल प्रशांत, अब हम इसी बारे में बात करने वाले हैं आईएमजी। जैसे हमने देखा प्रोमो में कि अब दरवाजे खोल देंगे Salman Khan और बोलेंगे आसिम सिद्धार्थ को, आओ ज़्यादा तुम्हारे अंदर बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है एक दूसरे को लेकर, तो आके बाहर निकाल दो।
मैं आपको बता दूं कि इसमें दोनों में से कोई बाहर नहीं निकल रहा है।
तो
प्रोमो का जो एक चंक है वो एग्जैक्टली दूसरी तरफ से काटा, निकल कोई भी नहीं रहा है, ना ही सिद्धार्थ इस तरीके से बोल रहे हैं कि कोई नहीं अब आ जाओ मैं देखता हूँ। दरअसल ये बात की है, जब Salman Khan स्क्रीन से आउट होंगे उसके बाद वो कहेंगे कि जब हमें जब देखना था तो हम देख लेते। खैर उसके बाद फिर से Salman Khan क्लास लगाने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जहाँ तक बात एरोगेंट होने की है तो सिद्धार्थ को पता है कि Salman Khan किस लेवल पे हैं, और वो दरअसल मतलब जो मैं पहले भी कह रहा था कि यह जो अब फ्रस्ट्रेशन आ रहा है इनके, आप 100 दिन 115 दिन का सोच रहे थे, अब ये ज़्यादा हो रहा है, बिल्कुल ज़्यादा हो रहा है, और इस प्रेशर को अब झेल नहीं पा रहे हैं। ऊपर से आप देखें तो सिद्धार्थ जो है एग्जैक्टली सिद्धार्थ को पता नहीं चल रहा है कि वो बात अच्छी वाली किससे करें, क्योंकि आप देखो पारस और माहिरा आपस में बिजी हैं। अगर वो आरती से बहुत ज़्यादा बात करते हैं तो वो भी दूसरे लोगों को अच्छा नहीं लगता, तो बहुत कम ही बात करते हैं। शेफाली जरीवाला मुझे लगता है कि उनके पास बैठती है तो उनको हाइपर करने के अलावा वो कुछ भी नहीं करती, तो शेफाली जरीवाला, Shehnaaz फिलहाल बात नहीं, बातचीत नहीं हो रही है, तो इस घर में बचा कौन? दूसरे विरोधी गुट से तो वो बात ही नहीं कर रहे हैं, तो वो इस वजह से भी काफ़ी एंगर में हैं। और जब भी कोई बात, मामूली सी बात भी कही जाती है तो उस पर वो काफ़ी हद तक गुस्सा होता है। लेकिन जब रही बात Salman Khan की, Salman Khan जब अपनी बात समझाते हैं, आप मोस्टली टाइम देखो जब Salman Khan अपनी बात समझ समझाते हैं या कोई भी इस जब एक बंदा एक सर्टेन लेवल पे पहुंच जाता है ना, तो उसे इंटरप्शन बर्दाश्त नहीं होता कि आप या तो एक बार अपनी बात कह लें या आप उसकी बात सुन लें, आप बीच में इंटरप्ट ना करें, उससे उसे थोड़ी खींच आती है। और Salman Khan को भी खींच बार बार हमने एपिसोड में देखा है कि इसी वजह से आती है कि जब मैं समझा रहा हूँ तो मेरी बात समझ लो, उसके बाद जब पूछूँ तब तुम बताओ। और ये दोनों जब सिद्धार्थ बीच में बोलेंगे तो ज़रूर गुस्सा आएगा, ऑब्वियसली वो कि कोई भी होस्ट होता तो उसे गुस्सा आता कि आप मेरी बात पहले सुन लो। तो ओवरऑल गलती आज दिखेगी आपको सिद्धार्थ की ही। और जो लोग लगातार ये कह रहे थे कि क्या बिग बॉस सिद्धार्थ के फेवर करते हैं, तो उन्हें पता चल जाएगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। ऊपर से जो घर से इविक्शन हुआ है और जो वोटिंग ट्रेंड जो आएगा, जो आया है, उसे तो देखकर लगता है कि लोग जो बिग बॉस में उनकी हरकतें हैं उसी के हिसाब से ही वोट डाल रहे हैं।